ओम शांति। आज है रविवार, प्रातः मुरली 15 दिसंबर 2024 के महावाक्य। अव्यक्त बाप दादा रिवाइज्ड तारीख है 28 फरवरी 2003 मधुबन से। मुरली का शीर्षक है, सेवा के साथ साथ अब संपन्न बनने का प्लान बनाओ, कर्मातीत बनने की धुन लगा दो। आज शिव बाबा अपने शालिग्राम बच्चों के साथ अपनी और बच्चों के अवतरण की जयंती मनाने आए हैं। यह अवतरण की जयंती कितनी वंडरफुल है जो बाप बच्चों को और बच्चे बाबा को पद्मा पदम मुबारक दे रहे हैं। चारों ओर बच्चे खुशी में झूम रहे हैं। वाह बाबा, वाह हम शालिग्राम आत्माएं, वाह वाह के गीत गा रहे हैं। इसी आपके जन्म दिवस की यादगार द्वापर से अब तक भक्त भी मनाते रहते हैं। भक्त भी भावना में कम नहीं है, लेकिन भगत है, बच्चे नहीं हैं। वह हर वर्ष मनाते हैं और आप सारे कल्प में एक बार अवतरण का महत्व मनाते हो। वह हर वर्ष व्रत रखते हैं, व्रत रखते भी हैं और व्रत लेते भी हैं। आप एक ही बार व्रत ले लेते हो, कॉपी आपकी ही की है, लेकिन आपका महत्व और उनके यादगार में महत्व के महत्व में अंतर है। वह भी पवित्रता का व्रत लेते हैं, लेकिन हर वर्ष व्रत लेते हैं एक दिन के लिए। आप सभी ने जन्म लेते ही एक बार पवित्रता का वर्ष व्रत लिया है ना? लिया है ना कि लेना है? ले लिया है। एक बार लिया, वह वर्ष वर्ष लेते हैं। सभी ने लिया, सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, संपूर्ण पवित्रता का व्रत लिया है। पांडव संपूर्ण पवित्रता का व्रत लिया है या सिर्फ ब्रह्मचर्य में ठीक है? ब्रह्मचर्य तो फाउंडेशन है, लेकिन सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, साथ में और चार भी है। चार का भी व्रत लिया है कि सिर्फ एक का लिया है? चेक करो। क्रोध करने की तो छुट्टी है ना? नहीं छुट्टी है? थोड़ा थोड़ा तो क्रोध करना पड़ता है ना? नहीं करना पड़ता है? बोलो पांडव, क्रोध नहीं करना पड़ता है?
करना तो पड़ता है। चलो, बाप दादा ने देखा कि क्रोध और सभी साथी जो है महाभूत का तो त्याग किया है, लेकिन जैसे माताओं को देखो, प्रवृत्ति वालों को बच्चों से कितना प्यार नहीं होता, मोह नहीं होता, लेकिन पोतरों धोतरों से बहुत होता है। छोटे छोटे बच्चे बहुत प्यारे लगते हैं। तो बाप दादा ने देखा कि बच्चों को भी यह पांच विकारों के महाभूत है, महारूप से उनसे तो प्यार कम हो गया है, लेकिन इन विकारों के जो बाल बच्चे हैं ना, छोटे छोटे अंश मात्र वंश मात्र, उससे अभी भी थोड़ा थोड़ा प्यार है। है प्यार, कभी कभी तो प्यार हो जाता है, हो जाता है। माताएं डबल फॉरेनर्स, क्रोध नहीं आता। कई बच्चे बड़ी चतुराई की बातें करते हैं, सुनाए क्या कहते हैं, सुनाए, अगर सुनाए तो आज छोड़ना पड़ेगा। तैयार है? तैयार है, छोड़ेंगे या सिर्फ फाइल में कागज में जमा करेंगे? जैसे हर साल करते हो ना, प्रतिज्ञा के फाइल बाबा के पास बहुत बहुत बड़े हो गए हैं, तो अभी भी ऐसे तो नहीं कि एक प्रतिज्ञा का कागज़ फाइल में ऐड कर देंगे, ऐसे तो नहीं। फाइनल करेंगे या फाइल में डालेंगे, क्या करेंगे बोलो? टीचर्स क्या करेंगे? फाइनल हाथ उठाओ। ऐसे ऐसे ही वायदा नहीं करना, बाप दादा फिर थोड़ा सा रूप धारण करेगा, ठीक है। डबल फॉरेनर्स करेंगे फाइनल, जो फाइनल करेंगे वह हाथ उठाओ, टीवी में निकालो। छोटा त्रेतायुगी हाथ नहीं, बड़ा हाथ उठाओ। अच्छा ठीक है, सुनो, बाप और बच्चों की क्या बात होती है? बाप दादा मुस्कुराते रहते हैं। बाबा कहते हैं क्रोध क्यों किया? कहते हैं मैंने नहीं किया, लेकिन क्रोध कराया गया। किया नहीं, मुझे कराया गया। अभी बाबा क्या कहे? फिर क्या कहते हैं, अगर आप भी होते ना तो आपको भी क्रोध आ जाता। मीठी मीठी बातें करते हैं ना। फिर कहते हैं निराकार से साकार तन लेकर देखो। <laughs> अभी बताओ, ऐसे मीठे बच्चों को बाबा क्या कहे? बाबा को फिर भी रहम दिल ही बनना पड़ता है। कहते हैं अच्छा अभी माफ़ कर रहे, लेकिन आगे नहीं करना, लेकिन जवाब बहुत अच्छे अच्छे देते हैं। तो पवित्रता आप ब्राह्मणों का सबसे बड़े ते बड़ा श्रृंगार है, इसीलिए आपके चित्रों का इतना श्रृंगार करते हैं। यह पवित्रता का यादगार श्रृंगार है। पवित्रता संपूर्ण पवित्रता, काम चलाऊ पवित्रता नहीं। संपूर्ण पवित्रता आप ब्राह्मण जीवन की सबसे बड़े ते बड़ी प्रॉपर्टी है, रॉयल्टी है, पर्सनालिटी है। इसीलिए भक्त लोग एक भी एक दिन पवित्रता का व्रत रखते हैं।
यह आपकी कॉपी की है। दूसरा व्रत लेते हैं खाने पीने का। खाने पीने का व्रत भी आवश्यक होता है। क्यों? आप ब्राह्मणों ने भी खाने पीने का व्रत पक्का लिया है ना? जब मधुबन आने का फॉर्म सबसे भराते हो तो यह भी फॉर्म में भराते हो ना? खाना पीना शुद्ध है, भराते हो ना? तो खाने पीने का व्रत पक्का है? अच्छा है पक्का कि कभी कभी कच्चा हो जाता है। डबल विदेशियों का तो डबल पक्का होगा ना? डबल विदेशियों का डबल पक्का है या कभी थक जाते हो तो कहते हो अच्छा आज थोड़ा सा खा लेते हैं, थोड़ा ढीला कर देते हैं। नहीं, हुँ? खाने पीने का पक्का है, इसीलिए भक्त लोग भी खाने पीने का व्रत लेते हैं। तीसरा व्रत लेते हैं जागरण का। रात जागते हैं ना, तो आप ब्राह्मण भी अज्ञान नींद से जागने का व्रत लेते हो। बीच बीच में अज्ञान की नींद तो नहीं आती है ना? भक्त लोग आपको कॉपी कर रहे हैं तो आप पक्के हो, तभी तो वो कॉपी करते हैं। कभी भी अज्ञान अर्थात कमजोरी की, अलबेलेपन की, आलस्य की नींद नहीं आए। या थोड़ा थोड़ा झुटका आवे तो हर्जा नहीं है। ऐसा झुटका खाते हो? ऐसे अमृत वेले भी कई झुटका खाते हैं। लेकिन ये सोचो कि हमारे यादगार में भक्त लोग क्या क्या कॉपी कर रहे हैं। वह इतने पक्के रहते हैं, कुछ भी हो जाए लेकिन व्रत नहीं तोड़ते। आज के दिन भक्त लोग व्रत रखेंगे खाने पीने का भी, और आप क्या करेंगे आज? पिकनिक करेंगे। वह व्रत रखेंगे, आप पिकनिक करेंगे, केक काटेंगे ना, पिकनिक करेंगे, क्योंकि आपने जन्म से व्रत ले लिया है, इसीलिए आज के दिन पिकनिक करेंगे। बाप दादा अभी बच्चों से क्या चाहते हैं जानते तो हो। संकल्प भी बहुत अच्छे करते हो, इतने अच्छे संकल्प करते हो जो सुन सुन खुश हो जाते हैं। संकल्प करते हो लेकिन बाद में क्या होता है? संकल्प कमज़ोर क्यों हो जाता है? जब चाहते भी हो, क्योंकि बाबा से बहुत प्यार है, बाप भी जानते हैं कि बाप दादा से सभी बच्चों का दिल से प्यार है, और प्यार में सभी हाथ उठाते हैं कि हंड्रेड परसेंट तो क्या, लेकिन सौ परसेंट से भी ज़्यादा प्यार है। और बाबा भी मानते हैं प्यार में सब पास है, लेकिन क्या है, लेकिन है कि नहीं? हाँ, लेकिन आता है कि नहीं आता है? पांडव बीच बीच में लेकिन आ जाता है ना, नहीं करते तो हाँ है। बाप दादा ने मेजॉरिटी बच्चों की एक बात नोट की है, प्रतिज्ञा कमज़ोर होने का कारण एक ही है, एक ही शब्द है। सोचो वह क्या शब्द है? टीचर्स बोलो एक शब्द क्या है? पांडव बोलो एक शब्द क्या है?
याद तो आ गया ना? एक शब्द है मैं। अभिमान के रूप में भी मैं आता है और कमज़ोर करने में भी मैं आता है। मैंने जो कहा, मैंने जो किया, मैंने जो समझा, वही राइट है, वही होना चाहिए। यह अभिमान का मैं। मैं जब पूरा नहीं होता, फिर दिल शिकस्त में भी आता है। मैं नहीं कर सकता, चल नहीं सकता, बहुत मुश्किल है। एक बॉडी कॉन्शियसनेस का मैं बदल जाए, मैं स्वमान भी याद दिलाता है, मैं देह अभिमान भी दिलाता है याद। मैं दिल शिकस्त भी करता है और मैं दिल खुश भी करता है। और अभिमान की निशानी जानते हो क्या होती है? कभी भी किसी में भी अगर बॉडी कॉन्शियस का अभिमान अंश मात्र भी है, उसकी निशानी क्या होगी? वह अपना वह अपना अपमान सहन नहीं कर सकेगा। अभिमान अपमान सहन नहीं कराएगा, है ना? जरा भी कोई कहेगा ना ये ठीक नहीं है, थोड़ा निर्माण बन जाओ, तो अपमान लगेगा। यह अभिमान की निशानी है। बाप दादा वतन में मुस्कुरा रहे थे। ये बच्चे शिवरात्रि पर यहाँ वहाँ भाषण करते हैं ना, अभी बहुत भाषण कर रहे हैं ना, उसमें कहते हैं बाप दादा को बच्चों की पॉइंट याद आई, तो उसमें कहते हैं कि शिवरात्रि पर बकरे की बलि चढ़ाते हैं। वह बकरा मैं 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 बहुत करता है ना, तो ऐसे शिवरात्रि पर यह मैं मैं की बलि चढ़ा दो। तो बाबा सुन सुन कर मुस्कुरा रहे थे। तो इस मैं की आप भी बलि चढ़ा दो। सरेंडर कर सकते हो? कर सकते हैं। पांडव कर सकते हो, डबल फॉरेनर्स कर सकते हो। फुल सरेंडर या सरेंडर? Full surrender. आज बाप दादा झंडे पर ऐसे ही प्रतिज्ञा नहीं कराएगा। आज प्रतिज्ञा करो और फाइनल कागज में जमा करना पड़े। हम्म, ऐसी प्रतिज्ञा नहीं कराएगा। क्या सोचते हो दादिया? आज भी ऐसी प्रतिज्ञा कराए, फाइनल करेंगे या फाइल में जमा करेंगे? बोलो, फाइनल कराओ। हिम्मत है? हिम्मत है? सुनने में मगन हो गए हो, हाथ नहीं उठा रहे। हाँ, कल तो कुछ नहीं हो जाएगा, नहीं ना? कल माया चक्कर लगाने आएगी। माया का भी आपस से आपसे प्यार है ना, क्योंकि आजकल तो सभी धूमधाम से सेवा का प्लान बना रहे हैं ना। जब सेवा जोर शोर से चल चल रही है, कर रहे हो, तो सेवा जोर जोर शोर से करना अर्थात संपूर्ण समाप्ति के समय को समीप लाना है।
ऐसे नहीं समझो भाषण करके आए लेकिन समय को समीप ला रहे हो, सेवा अच्छी कर रहे हो, बाप दादा खुश है, लेकिन बाप दादा देखते हैं कि समय समीप आ रहा है, ला रहे हो आप। ऐसे ही लाख डेढ़ लाख इकट्ठा नहीं किया, यह समय को समीप लाया। अभी गुजरात ने किया, बॉम्बे करेगा, और भी कर रहे हैं। चलो लाख नहीं तो पचास हजार ही सही, लेकिन संदेश दे रहे हो तो संदेश के साथ साथ संपन्नता की भी तैयारी है, तैयारी है। बाप दादा पूछ रहे हैं, विनाश को बुला रहे हो तो तैयारी है। दादी ने क्वेश्चन किया था कि अभी क्या ऐसा प्लान बनाए जो जल्दी जल्दी प्रत्यक्षता हो जाए। अब बाप दादा कहते हैं प्रत्यक्षता तो सेकंड की बात है, लेकिन प्रत्यक्षता के पहले बाप दादा पूछते हैं स्थापना वाले एवर रेडी है, पर्दा खोले कि कोई कान का श्रृंगार कर रहा होगा, कोई माथे का, हम्म, तैयार हो, हो जाएंगे कब, डेट बताओ। जैसे अभी डेट फिक्स की ना, इस मास के अंदर संदेश देना है, ऐसे सभी एवर रेडी, कम से कम सोलह हजार तो एवर रेडी हो, नौ लाख छोड़ो, उसको भी छोड़ दो, आज सोलह हजार तो तैयार हो, है तैयार, बजाए ताली। ऐसे ही हाँ नहीं करना, एवर रेडी हो जाओ तो बाप दादा टच करेगा, ताली बजाएगा, प्रकृति अपना काम शुरू करेगी। साइंस वाले तो अपना काम शुरू कर देंगे, क्या देरी है, सब रेडी है, सोलह हजार तैयार है, हम्म, तैयार हो जाएंगे, आपको ज़्यादा पता है। ये जवाब तो छुड़ाने का है। सोलह हजार की रिपोर्ट आनी चाहिए, एवर रेडी, संपूर्ण पवित्रता से संपन्न हो गए। बाप दादा को ताली बजाने में कोई देरी नहीं है। डेट बताओ, आप डेट दो, सभी से पूछो। हम्म, देखो होना तो है ही, लेकिन जो सुनाया एक मैं शब्द का संपूर्ण परिवर्तन, तब तक बाप तब बाप के साथ चलेंगे, नहीं तो पीछे पीछे चलना पड़ेगा बाप दादा। इसलिए अभी गेट नहीं खोलते हैं क्योंकि साथ चलना है। ब्रह्मा बाप सभी बच्चों से पूछते हैं कि गेट खोलने की डेट बताओ।
गेट खोलना है ना, चलना है ना। आज मनाना अर्थात बनना, सिर्फ केक नहीं काटेंगे लेकिन मैं को समाप्त करेंगे। सोच रहे हैं या सोच लिया? क्योंकि बाप दादा के पास अमृत वेले सबके बहुत वैरायटी संकल्प पहुंचते हैं, तो आपस में राय करना है और डेट आपको बाप को बता देना। जब तक डेट नहीं फिक्स की है तब तक कोई कार्य नहीं होता। पहले आपस में महारथी डेट फिक्स करो, फिर सब फॉलो करेंगे। फॉलो करने वाले तैयार हैं और आपकी हिम्मत से और बल मिल जाएगा। जैसे देखो अभी उमंग उत्साह दिलाया तो तैयार हो गए ना। ऐसे संपन्न बनने का प्लान बनाओ, धुन लगाओ, कर्मातीत बनना ही है, कुछ भी हो जाए करना ही है, होना ही है। साइंस वालों का भी आवाज़, विनाश करने वालों का भी आवाज़ बाप के कानों में आता है। वह भी कहते हैं क्यों रोकते हो, क्यों रोकते हो। एडवांस पार्टी भी कहती है डेट फिक्स करो, डेट फिक्स करो। ब्रह्मा बाप भी कहते हैं डेट फिक्स करो। तो ये मीटिंग करो। बाप दादा को अभी इतना दुख देखा नहीं जाता। पहले तो आप शक्तियों का को, देवता रूप पांडवों को रहम आना चाहिए। कितना पुकार रहे हैं। अभी आवाज़ पुकार का आपके कानों में गूंजना चाहिए। समय की पुकार का प्रोग्राम करते हो ना, अभी भक्तों की पुकार भी सुनो, दुखियों की पुकार भी सुनो। सेवा में नंबर अच्छा है, यह तो बाप दादा भी सर्टिफिकेट देते हैं। उमंग उत्साह भी अच्छा है। गुजरात ने नंबर वन लिया तो नंबर वन की मुबारक। अभी थोड़ी थोड़ी पुकार सुनो तो सही। बेचारे बहुत पुकार रहे हैं, जिगर से पुकार रहे हैं, तड़फ रहे हैं। साइंस वाले भी बहुत चिल्ला रहे हैं, कब करे कब करे कब करे, पुकार रहे हैं। आज भले केक काट लो, लेकिन कल से पुकार सुनना, मनाना तो संगम युग के स्वहेज है, है ना। एक तरफ मनाना, दूसरे तरफ आत्माओं का को बनाना। अच्छा, तो क्या सुना? आपका गीत है, दुखियों पर कुछ रहम करो, सिवाय आपके कोई रहम नहीं कर सकता। इसीलिए अभी समय प्रमाण रहम के मास्टर सागर बनो। स्वयं पर भी रहम, अन्य आत्माओं प्रति भी रहम। अभी अपना यही स्वरूप लाइट हाउस बन भिन्न भिन्न लाइट्स की किरणों किरणें दो। सारे विश्व की अप्राप्त आत्माओं को प्राप्ति की अंजलि की किरणें दो। अच्छा, सर्व साक्षात मूर्त, सर्व साक्षात बाप मूर्त श्रेष्ठ आत्माओं को सदा उमंग उत्साह में रहने वाले बाप के समीप समीप आत्माओं को, सदा सर्व कदम बाप समान करने वाले बच्चों को, चारों ओर के ब्राह्मण जन्म के मुबारक मुबारक के पात्र बच्चों को, सदा एकाग्रता की शक्ति संपन्न आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और पदम पदम गुणा जन्म मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो और नमस्ते। हम बच्चों की, रूहानी बच्चों की, रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। प्यारे अव्यक्त बाप दादा ने अपने हस्तों से शिव ध्वज फहराया और सबको बधाइयाँ दी। आज के दिन सभी ने अपना जन्मदिन की मुबारक दी और ली और झंडा भी लहराया, लेकिन अभी वह दिन जल्दी लाना है जो विश्व के ग्लोब के ऊपर सर्व आत्माएं खड़ी होकर आप सब के फेस में बाप दादा का झंडा देखे। कपड़ों कपड़े का झंडा तो निमित्त मात्र है, लेकिन एक एक बच्चे का फेस बाबा का चित्र दिखावे, ऐसा झंडा लहराना है। वह दिन भी बहुत बहुत जल्दी लाना है, आना है, आना है। ओम शांति। वरदान, हद की रॉयल इच्छाओं से मुक्त रहे सेवा करने वाले निस्वार्थ सेवाधारी भव। जैसे ब्रह्मा बाप ने कर्म के बंधन से मुक्त न्यारे बनने का सबूत दिया, सिवाय सेवा के स्नेह के और कोई बंधन नहीं। सेवा में जो हद की रॉयल इच्छाएं होती है वह भी हिसाब किताब के बंधन में बांधती है। सच्चे सेवाधारी इस हिताब हिसाब किताब से भी मुक्त रहते हैं। जैसे देह का बंधन, देह के संबंध का भी बंधन है, ऐसा सेवा में स्वार्थ यह भी बंधन है। इस बंधन से व रॉयल हिसाब किताब से भी मुक्त निस्वार्थ सेवाधारी बनो। स्लोगन है, वायदों को फाइल में नहीं रखो, फाइनल बनाकर दिखाओ। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।